बहुत बहुत स्वागत है दर्श्रकूप एक सवाल सब के मन में इस समय आ रहा है कि आखिर गरीब कौन है छे हजार रुपए कमाने वाला या फिर साथ हजार कमाने वाला आप किसको कहेंगे दरसल मदरास हाई कोट में एक याचिका दैर करके यह सवाल पूछा गया है कि अगर आठ लाख रुपए कमाने वाला विक्ति EWS यानि कि आर्थिक रूप से कमजोर है तो फिर धाई लाख र आएकर की जो सुवा है वो पांच लाख है यानि कि सालाणा पांच लाख रुपए कमाने वालेसे आएकर वसू लजाता है कोट में मामले पर संग्यान लेते वे केंद सरकार से जवाब मागा है कि फिलहाल मामले को चार सब्सक्राइक के हमने इस्थगी संशूधन किया जाए यह प्रावधान कहता है कि कोई विविक्ति जिसकी कमाई साल में धाई लाग से कम है वह आयकर की सीमा से बाहर रखा जाएगा यानि कि उससे ज्यादा है तो आयकर की सीमा में आएगा याचिका करने वाले ने हाल के सुप्रीम कोड के आदेश को आधार बनाया है और जनहित अभियान बराम भारत सरकार में सुप्रीम कोट ने EWS चेनी के लोगों के लिए 10% आरक्षन की विवस्था को जिसमें सही ठायराया है दर्शकों भारत में गरीबी रेखा से नीचे या गरीब लोगों को विशेश प्रकार के राशनकार दिये जाते हैं हाल ही में मोदी सरकार ने फैसला लिया कि सरकारी उचित मुल्य के दुकानों से सिर्फ उन्हीं लोगों को राशन मिलेगा जो की गरीबी रेखा से नीचे होंगे आईश्मान भारत या तमाम योजनाओं का लाब भी गरीबी रेखा के नीचे वालों को ही मिलेगा मौजुदा समय की अगर बात करें तो किसी वेक्ति की प्रतिजिन की आए अगर 147 रुपए या उससे नीचे है तो वो वेक्ति गरीबी रेखा में आएगा बता दें कि ये मानक 2011 की कीमतों और महगाई को ध्यान में रखते हुए निर्धायित किये गए थे विश्व बेंक समय समय पर महगाई और जीवन यापन के खर्ज को ध्यान में रखकर मानकों में बदलाओ करता रहता है अब मोधी सरकार ने दो प्रकार के लोगों को गरीब मानने से इंकार कर दिया है एक तो वो जो शहर में रहकर 28 रुपए 65 पैसे प्रति दिन और गाउं में रहकर 22 रुपए 42 पैसे प्रति दिन खर्च कर रहा है ऐसे लोगों गरीब नहीं कहा जा सकता नए फार्मूले के अनुसार शहर में रहने वाला कोई वेक्ति अगर महिने में 869 रुपए 60 पैसे और ग्रामिन छेत्रों में रहने वाला 672 रुपए 80 पैसे से अधिक अगर वो खर्चा कर रहा है प्रति दिन तो वो वेक्ति यानि प्रतिमा तो वो वेक्ति गरीब नहीं है करोड लोग गरीबी रेखा से बाहर निकल गया अब यूएंडीपी ने कहा कि बिहाद जारकंड और उत्तरप्रदेश शुरू से जो सबसे गरीब राज्यों में थे लेकिन इन राज्यों में राष्ट्री और सत की तुलना में गरीबी को तेजी से कम किया याने कि गरीब 850 रुपई से कम अगर वो कमाता है तो मोधी सरकार उसको गरीब मान सकती है और उसी वेक्ति को सवस्ता राशन और कुछ सरकारी योजनाव में छूट मिलेगी लेकिन मोधी जी की इस थियोरी में एक ट्विश्ट है अगर वेक्ति ब्राह्मन है और उसकी मासिका है छे हजा नहीं बलकि 60,000 है तब भी वो आर्थिक रूप से कमजोर याने की गरीब माना जाएगा और उसको सरकारी नौक्रियों में 10 प्रतिशत आरेक्षंड का लाब दिया जा सकता है अब आपको समझ में आ गया फिर भी सुनिए अगर आप ब्राह्मन या सवर्ण नहीं है और आप 6,400 रुपए से 1 रुपिया भी जादा है तो आप गरीब नहीं माने जाएगे लेकिन अगर आप ब्राह्मन या सवर्ण है और आप महिने का 60,000 रुपए सालाना या 8,000 रुपए सालाना कमा रहे हैं अब सवाल ये है कि अगर आप आठ लाग तक साला ना कमाते हैं तो गरीबी रेखा में आएंगे। इसी लिए सवाल उठने लगा कि पांच लाग एक रुपिया कमाने वाला आदमी इंकम टैक्स क्यों दे। क्योंकि सुप्रीम कोट ने आठ लाग तक कमाने वाले को गरीब मान लिया है। अब आप बताईए सवाल तो बनता है ना कमेंटर करके आप ज़रूर बताईएगा।